आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। किसने ये नहीं देखा है? मीम की भरमार है, मीम मार्केट इस समय बहुत गर्म है। जैसे ही जॉर्जिया Meloni मीम मार्केट के हिसाब से उर्फ भाभी जी की फोटो आती है, वैसे ही शुरू हो जाते हैं सबके सब। अब क्रिंज हो गया, इतना मत करो। लेकिन दोस्तों ये स्ट्रैटेजी है, आपको बता दूं, इससे बढ़िया स्ट्रैटेजी क्या हो सकती है? आपको, आप मुझे एक बात बताइए, बहुत लोगों को तो शायद मसोलनी का भी नाम, क्योंकि हम लोग तो हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं तो हम लोगों को तो पता ही है, बट बहुत लोगों को तो मसोलनी का भी नाम नहीं पता होगा। चलो जिसको पता है, उसके बाद आप एक भी प्रधानमंत्री या प्रेसिडेंट का नाम बता दीजिए, नहीं बता पाएंगे। इटली के बता रहा हूं, जी सेवन का नाम आपको पता चला, यही इतनी सारी मीम्स आई। इटली के प्रधानमंत्री का नाम हर किसी को रट गया है, हर भारतीय को रट गया है कि दहेज नहीं लेंगे कोई बात नहीं। तो ऐसे ऐसे कमेंट्स, अगर आप इनकी कोई भी वीडियो देख लो, ये कोई भी, उसमें सब इंडियंस घुसे पड़े हैं, और आप कमेंट्स देखो तो आपको क्या लगता है ये जॉर्जिया Meloni तक जा नहीं रहा होगा? ये नहीं जा रहा होगा, ये सब जा रहा होगा। ये you know PM Modi और जो जॉर्जिया Meloni का जो सोशल मीडिया का कथित प्यार दिखाया जा रहा है, ये सब हर किसी तक पहुंच रहा होगा। क्रिंज है डेफिनेटली, नहीं होना चाहिए, बट ऐसा ही है आज के जमाने में। बढ़िया। अब आप ये देखिए कि मेलोडी नाम दिया गया, ठीक है, Meloni और नरेंद्र मोदी को। तो यहां पे जी सेवन जॉर्जिया Meloni जो कि सैंतालीस साल की हैं, नरेंद्र मोदी कितने साल के, शायद I guess तिहत्तर चौहत्तर साल के हैं। तो जॉर्जिया Meloni जो हैं वो फर्स्ट फीमेल प्रधानमंत्री हैं इटली की। आप देख लीजिएगा नरेंद्र मोदी की एज को मैं ही यहां पे देख लेता हूं, ठीक है। तो यहां जो जी सेवन समिट हुई, हाँ तिहत्तर साल के, तो यहां जो जी सेवन समिट हुई, हमने देखा कि जॉर्जिया Meloni के बहुत ही खट्टे मीठे पल रहे, लेकिन फिर भी जो मेन इंसान लैमलाइट में था वो थी जॉर्जिया Meloni, ऑब्वियस कारणों की वजह से। यूरोपियन पार्लियामेंट में इन्होंने झंडे गाड़ दिए। अभी इलेक्शन हुए ना यूरोपियन पार्लियामेंट, यूरोपियन पार्लियामेंट बैठती है। इस बार इमाइग्रेशन सबसे बड़ा मुद्दा होगा जिसमें भारत पे भी गाज गिरेगी। ओके, राइट विंग अगर यूरोप में आ रहा है तो आप बहुत खुश मत होइए, यह हमारे लिए बहुत दिक्कत की बात है। इमाइग्रेशन के लिए बहुत ये कट्टर हैं, ये लोग नहीं आने देंगे। भारत जितने यूरोपियंस यूरोप में अगर आप जा रहे हैं प्रॉब्लम करेंगे।
तो यहाँ पिंक ट्राउजर सूट पहनी थी उन्होंने, जो मेल लीडर्स थे, सेवन मेल लीडर्स, उनके साथ फोटो खिंचवाई। Narendra Modi, hello Meloni, hello from Meloni team. <laughs> Narendra Modi हंस रहे थे, ऐसे हाथ हिलाए उन्होंने। बस मीम्स के लिए बढ़िया, बाढ़ आ गई मीम्स की ये, ठीक है ना। और इससे पहले भी जॉर्जिया Meloni ये फोटो डाली है, बट ये स्ट्रैटेजी है, मैंने बताया ना, दिस इज, ये सब तक पहुंच रही होगी। भाई पॉलिटिशियंस कह रहे हैं, कांग्रेस के लीडर्स कह रहे हैं बंद करो भाई, बंद करो, <laughs> ठीक है। तो क्या लगता है आपको नरेंद्र मोदी को नहीं पता होगा? सब पता होगा। जॉर्जिया Meloni को नहीं पता होगा? सब पता होगा। उनके कमेंट बॉक्स में इंडियंस ही दिखते हैं, दस में से नौ कमेंट्स इंडियंस के होते हैं। वो कुछ भी बोले इंडियंस, अरे आ जाइए आप, बस कोई दिक्कत नहीं है, बारात चलने, बारात ले जाने का समय हो गया। तो इतने कमेंट्स, इतने कमेंट्स। लेकिन वही बात है ना कि इससे आपको क्या मिलता है, इससे आपको पॉजिटिव वे में आपको रिकॉग्निशन मिलता है। भारत और इटली के बारे में आप ज्यादा जानना चाहेंगे। जॉर्जिया Meloni को तो बहुत फायदा है, नरेंद्र मोदी चुप है, उन्होंने कुछ भी नहीं बोला, बट ये मेलोडी टर्म सबसे पहले जॉर्जिया Meloni ने ही यूज किया, वहीं से ही आया ये। कभी एआई जनरेटेड गाने आ रहे हैं, कभी पता नहीं <laughs> क्या ऐसी ऐसी चीजें आ रही हैं, अब ज्यादा बोलना सही नहीं है। तो जो जोड़ी number one, it's not new, Meloni और मोदी जो है, इन्होंने बहुत जबरदस्त रैपो बिल्ड किया है और दोनों ही एक जैसे भी हैं। एक जैसे का मतलब ये है कि व्यक्तित्व की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन जो इनका करियर रहा है, जैसे जॉर्जिया Meloni सिर्फ पंद्रह साल की उम्र में पॉलिटिक्स में आ गई और नरेंद्र मोदी भी इतने ही साल की उम्र में पॉलिटिक्स में आ गए थे, ठीक है। उन्होंने अपना घर बार जो है वो छोड़ दिया था। कॉप ट्वेंटी एट में जो गुड फ्रेंड्स, ये सबसे पहले पोस्ट डाला था यहाँ पे, ठीक है ना, हैशटैग मेलोडी करके, ओके। तो अभी ये चाहिए तो यूरोपियन इलेक्शन में जो अट्ठाईस परसेंट वोट है वो इनको मिले, ठीक है। अब डेफिनेटली नरेंद्र मोदी जो है वो जीत के आए हैं और इस समय अगर लीडर्स की बात करें तो he is actually the number one. G seven का भारत पार्ट नहीं है, बट फिर भी जो नजरें थी वो नरेंद्र मोदी पर थी, है ना। वो गए, हर किसी से मिले, AI, critical minerals, defence, energy, telecom, इन सब पे भारत और इटली बिजनेस करते हैं और इंपॉर्टेंट बिजनेस करते हैं। तो इस तरीके से कुछ हमने जी सेवन में दृश्य देखे। और जैसा कि हमने बताया कि बहुत कम उम्र में आए और ये भी गरीब परिवार से आती थी, इनकी माँ ने इनको पाला है, ठीक है ना। और राइट विंग है, जैसे बीजेपी भी राइट विंग है, इनकी भी राइट विंग पार्टी है, बट इनकी जो पार्टी है ना वो ज्यादा राइटिस्ट है, वो थोड़ी कट्टर कट्टर ज्यादा है। बीजेपी सेंट्रल लिबरल है, मतलब राइट लिबरल है, मतलब थोड़ा राइट विंग है बट एक्सट्रीम राइट नहीं है, ठीक है। ये एक्सट्रीम राइट से थोड़ा ही कम है। मसोलिनी को सपोर्ट करते हैं ये डिक्टेटर मसोलिनी को, यूरोपियन कंजर्वेटिव। अब आपने देखा कि फ्रांस में क्या हुआ भाई, देखिए अब जो एबॉर्शन लॉ है, अब एबॉर्शन लॉ जो है उसको कि औरत एबॉर्शन कराए ना कराए, नहीं कराना है। फ्रांस के इमैनुअल मैक्रोन जो कि बहुत ज़बरदस्त लीडर हैं, बहुत लिबरल लीडर हैं, आपको सेंट्रिस्ट ही होना पड़ेगा अगर आपको देश का डेवलपमेंट करना है। अमेरिका जब सेंट्रिस्ट, यूरोपियन सेंट्रिस्ट, तो वो आगे बढ़ा, ठीक है। तो अब क्या है, जो इमैनुअल मैक्रोन है उन्होंने एक बयान दे दिया। उन्होंने एक बयान ये दिया कि जो एबॉर्शन लॉ है, जो इटली में कहना है कि जो औरतों को एबॉर्शन कराना ही, कराना नहीं है, चाहे जो भी हो जाए, अगर आपका बच्चा पैदा हुआ या बच्चा कोख में आया तो आप एबॉर्शन नहीं करा सकते, वो गलत है। तो जॉर्जिया Meloni ने बोला कि इमैनुअल मैक्रो हारने वाले हैं और अपनी पॉलिटिक्स चमकाने आए हैं यहाँ पे। और उसके बाद वो तस्वीर सबने देखी कि किस तरीके से जॉर्जिया Meloni एकदम हेट्रेड से, नफरत से देख रही थी इमैनुअल मैक्रो को जब वो हाथ मिला रहे थे। तो यानी कि एक element of darkness, dark personality देखने को मिलती है। हमारी ऐप वापस आ गई है भैया, स्टडी Glows ऐप, तो डार्क पर्सन, डार्क साइकोलॉजी और जिसको भी जो कोर्स लेने हैं वो आप वहां पे अवेल कर सकते हैं, ठीक है, आपको डाउनलोड करिए। तो ये चीज है। अब ये चाहे अबॉर्शन लॉ हो, चाहे इमाइग्रेशन पॉलिसी हो, और इमाइग्रेशन पॉलिसी को हम ही को प्रॉब्लम होगी। यूरोपियन पार्लियामेंट में अगर राइटिस्ट आएंगे तो ये भारत के लिए बहुत ठीक बात नहीं है, क्योंकि भारतीय यूरोप में काम करते हैं और यूरोपियंस राइटिस्ट का मतलब क्या है कि हम सबसे पहले हैं, हमारे हक पहले आएंगे। ओके, साथ ही साथ यहां पे अगर जॉर्जिया Meloni की बात करें तो ये डेफिनेटली फर्स्ट फीमेल लीडर है इटली की, लेकिन इनको हार्टलेस, जिनका दिल नहीं है, इमाइग्रेशन के बिल बिल्कुल एकदम, और जेनोफोबिक, जो जेनोफोबिक मतलब क्या होता है, जो बाहर के देशों से नफरत करते हैं, उनके आ, लोगों से कि वो आएंगे यहाँ का कल्चर खराब कर देंगे। अब देखिए यूरोप में एक बहुत बड़ा मुद्दा है, पहले तो यूरोप ने हाथ खोल के माइग्रेंट्स को बुलाया, अब बहुत सारे मुस्लिम्स जो है वो यहाँ पे आए, एट्टी परसेंट मुस्लिम्स ही हैं, लेकिन उसके बाद फिर प्रॉब्लम्स होने लगी, ठीक है, दिक्कतें होने लगी, झगड़े होने लगे। अब यूरोप कह रहा है कि इन सबको बाहर भेजो, दंगे होने लगे, तो प्रॉब्लम है इमाइग्रेशन की। अब Meloni ने सेम सेक्स मैरिज को अपोज किया है कि भाई हम एल जी बी टी क्यू के बिल्कुल खिलाफ है, ठीक है। यूथनेशिया को इन्होंने बिल्कुल अपोज किया है। यूथनेशिया मतलब होता है कि अपनी मर्जी से मरना, अपोज। नेवल ब्लॉकेट कि भैया इमाइग्रेशन रोकने के लिए शिप ही मत आने दो यहां पे, और सेफ और लीगल एबॉर्शन को वाटर डाउन कर दिया। अब ये तो देखिए, इस ये तो गलत है भाई, अगर औरत की जान को खतरा है तो एबॉर्शन कराएगी ना, ऐसा तो है नहीं भाई आदमी, ये तो मतलब एक अगर आप देखोगे तो ये वो तो आदमी का कंट्रोल्ड लॉ है कि नहीं एबॉर्शन कैसे कराए। तो इसमें ये सारी चीजें विवादों में हैं अगर आप देखो, लेकिन स्टिल जॉर्जिया Meloni को एक बहुत ही स्ट्रांग लीडर के रूप में देखा जा रहा है, क्योंकि ये इलेक्शन जीत रही हैं, लोग इनको भर भर के प्यार दे रहे हैं, यूरोपियन पार्लियामेंट में चुन के आई हैं।
यानी कि इस समय ला पेन, अभी जुलाई में इसी अगले महीने जो है फ्रांस में इलेक्शन है और मान के चलिए कि ला पेन जीतने वाले हैं, वो भी राइटिस्ट लीडर है लीडर है। इमैनुअल मैक्रो एक क्लोज कॉन्टेस्ट होगा, बट मुझे लगता है ला पेन ला पेन जीतेंगे, ठीक है। इनकी पार्टी का नाम है brothers of Italy, Giorgia Meloni की। अभी I am Giorgia, I am a woman, I am a mother, I am Italian, I am Christian, तो बहुत कुछ बता देता है, ठीक है ना। अब अभी तो जो इनसे शादी हुई थी वो तो इनके एक्स है। डबल स्टैंडर्ड्स की बात कर, बहुत ज़्यादा यहाँ पे जॉर्जिया Meloni की होती है, मतलब ऐसा नहीं कि ये दूध की धुली हुई है, इनके ऊपर भी बहुत आरोप प्रत्यारोप लगे हैं, मीडिया को कुछ इनको दिखाना पड़ता है जो कि दिखा रही है ये, ठीक है। लेकिन आप ये मान के चलिए कि अपने देश के लिए भाई जो होता है वो करता है। पॉलिटिक्स यही है, आपको दिखाना कुछ है, करना कुछ है। This is politics. राजनीति इतना आसान नहीं होती है, हर कोई आपको नीचे गिराने की कोशिश करता है और आपको सर्वाइव करना, सबको लेके चलना है, सबको खुश करके चलना है, ऐसे ही है। तो इनकी जो पॉलिटिकल पार्टी है ब्रदर्स ऑफ इटली, कोविड में इन्होंने अच्छा मैंने, अब ऐसा नहीं कि अब देश को आगे नहीं ले जा रही, आगे ले जा रही है, इनका देश तरक्की कर रहा है इटली कोविड में। हालांकि जो देखिए इन्होंने मैनेजमेंट सही किया, ठीक है। इटली में आपको याद था, याद होगा कि कोविड में लाशें बिछ गई थी, सबसे ज्यादा अगर हालत खराब हुई थी तो वहां पे इटली में हुई थी सबसे ज्यादा। लेकिन उस समय भी गॉड फादरलैंड फैमिली या नियो फासिज्म एक तरीके से स्लोगन पे बरकरार रही है। अब मसोलिनी को, मसोलिनी आपको पता है कि वर्ल्ड वॉर टू में Italy, Soviet, sorry Italy, Germany और जापान, ये तीनों एक्सिस ग्रुप थे एलाइड से ऑपोजिट। जर्मनी के साथ जो मसोलिनी था वो हिटलर की कॉपी करता था, वो हिटलर बनने की कोशिश करता था, उसको पीट पीट के लोगों ने मार डाला था, मसोलिनी को लटका दिया था। लेकिन मसोलिनी को इटालियन डिक्टेटर, ये इसके जो ये फासिस्ट था, ये बहुत बड़ा, ठीक है, राइटिस्ट का एक्सट्रीम सबसे लास्ट वर्जन जो हो सकता है, ये चीज है। अब न्यूयॉर्क टाइम्स ने हेडलाइन चलाई कि फार राइट जो है वो टेक ओवर कर देगा और Meloni जो है she is leading the way. लेकिन किंग मेकर है वो, यूरोप में डोमिनेंट पर्सनालिटी है, दुनिया में डोमिनेंट पर्सनालिटी है। 2022 में जब से इटली की प्राइम मिनिस्टर बनी है, भाई देखो हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, इन्होंने प्रैक्टिकलिटी है, दिमाग है इनके पास, 15 साल से राजनीति में है, तो वही नरेंद्र मोदी की तरह इनके रगों में राजनीति दौड़ती है, ठीक है ना। नेगोशिएशन स्किल्स है, डिप्लोमेटिक स्ट्रैटेजी है, जो नरेंद्र मोदी के साथ ये जो ये एक प्रॉपर स्ट्रैटेजी का, क्योंकि जितना ज्यादा भारत, भाई इनको भी पूरी दुनिया से सपोर्ट चाहिए, ठीक है ना। एक हमारा इटली कनेक्शन है सोनिया गांधी, आपको पता है, तो इनको भी भारत से सपोर्ट चाहिए। और सबसे बढ़िया यही स्ट्रैटेजी जो अभी चल रही है, मीम से घर घर में जॉर्जिया Meloni जो है वो पहुंच गई है। यूरोप जैसा कि हमने बताया कि एक Meloni मूवमेंट इस समय एक्सपीरियंस कर रहा है, ठीक है। एंजेला मर्कल से कंपेयर कर रहा है, बट एंजेला मर्कल जो कि जर्मनी की चांसलर थी, बट अभी तो ओलाफ शॉल्स है, लेकिन जो एंजेला मर्कल थी उनकी पर्सनैलिटी अलग थी, वो राइटिस्ट नहीं थी, वो लिबरल थी, ठीक है। थोड़ी मतलब कहते हैं ना राइटिस्ट स्पेक्ट्रम अगर आप देखो तो थोड़ा सा राइट में खिसका हुआ था, लेकिन सेंट्रिस्ट थी वो। ये बिल्कुल अलग है। अब जैसे ओल्ड बॉयज क्लब जो बोला जाता है, अभी बहुत समय से ओल्ड बॉय मतलब जो जितने भी यूरोप के बड़े देश हैं उनमें आपको मेल ही लीडर्स दिखेंगे, आप देख ही सकते हो, ठीक है ना, आपको फीमेल लीडर्स दिखेगी नहीं, लेकिन राइट में यहां पे भी खड़ी हुई है। अब आपने देखा जैसे ऋषि सुनाक आए, किस्सम किस्सी की इन्होंने, दूसरे किस्म में थोड़ी ऑकवर्ड हो गई है ना, जानबूझ के, पहला तो क्या, लेकिन दूसरे किस्म में थोड़ा सा पीछे चली गई, इसमें भी बहुत ज्यादा मीम बने, है कि नहीं। तो ये बहुत ज्यादा दिखाना भी नहीं चाहती है लोगों को कि देखो मैं ऐसी हूं, मैं वैसी हूं, बहुत एक बैलेंस्ड अप्रोच लेके चल रही हैं, जो कि जबरदस्त स्ट्रैटेजी है और इनके लिए काम कर रही है। अब इनको प्यार इसलिए इतना मिल रहा है यूरोप से क्योंकि यूरोप में वाकई में एक इमाइग्रेशन प्रॉब्लम है, ये यूरोप में दिख रहा है, दिक्कतें हैं बहुत ज्यादा और वो नहीं चाहता है, ठीक है। अब जैसे इंडिया की मूवमेंट, जैसे इंडिया का उन्होंने अपना मूवमेंट बना लिया, नरेंद्र मोदी से जो इनको जोड़ के देखा जा रहा है भाई, नमस्ते से लेकर एवरीथिंग, ठीक है, अपना मूवमेंट बना लिया। अब इटालियंस जो हैं वो भारत की प्रायोरिटी है, क्योंकि इटली जो है अभी सोनिया गांधी की पर्सनल डोमेन की नहीं, बल्कि हम बहुत सारी चीज़ों से इटली पे कोऑपरेट कर रहे हैं, इटली के साथ कोऑपरेट कर रहे हैं। अगर आप टूरिज्म देखो तो भारतीय सबसे ज़्यादा होंगे जो इटली में जाते हैं, राइट। तो वही है कि if I were British I would be Tory, अब if you were Indian you would be, क्या बात है। तो ये सारी चीजें, ये ओलाफ शॉल्स है, ठीक है ना, उनसे मिली। तो हम तो एंजॉय करते रहेंगे, लेकिन फिर भी अब इसको बंद हो जाना चाहिए। जो नरेंद्र मोदी और ये पूरा जो क्रिंज चलता है, दैट मस्ट बी, उसको रुकना चाहिए। तो ये लेक्चर था, आई होप आपको समझ में आएगा। बाकी हमारी ऐप आ गई है वापस से गूगल पे, आगे हमने रिव्यू डाला था, वापस आ गई, आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much.